ये क्लास एट का क्लास एट का हमारे पास यहाँ पर साइंस चैप्टर सिक्स हमारा है बल एवं दाब। तो अभी के इस वीडियो पर हम लोग बल एवं दाब के जितने भी प्रकार के प्रश्न हैं सभी प्रश्न आपको मैं तैयारी करवाऊंगा और साथ ही साथ हम लोग फिल इन द ब्लैंक वाले क्वेश्चन भी देखेंगे। इस प्रकार से आपका जो तैयारी जो है परीक्षा की बहुत ही अच्छी तरीके से मैं करवाने वाला हूँ। तो आप मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए यदि आप नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वे भी इस चैनल के साथ जुड़ सके। तो चलिए हम लोग देर ना करते हुए यहाँ पर शुरू करते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर पहला प्रश्न, पहला प्रश्न आप लोग रीड कर सकते हैं। पहला प्रश्न हमारा है कि शुष्क मौसम में बालों में कंघी करने पर वह बिखर जाता है, इसके लिए बल उत्तरदायी है। देखिए आप लोग किताब में पढ़े हैं कि बल, मांसपेशी बल, स्थिर वैद्युतीय बल, चुंबकीय बल, गुरुत्व, गुरुत्व बल और घर्षण बल के बारे में आप लोग पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर शुष्क मौसम में क्या होता है, शुष्क मतलब क्या होते हैं, मतलब कि ज़्यादा नमी नहीं, नमी नहीं होती है हमारे वातावरण में, नमी बहुत ही कम होती है, ठीक है। तो शुष्क मौसम में बालों में कंघी करने पर वह बिखर जाता है, इससे, इससे किस बल का, कौन सा बल जो है उत्तरदायी है, ठीक है। देखिए आपको मैं बता दूं यहाँ पर जो है हमारे शुष्क मौसम में हमारे नमी नहीं होने के कारण, वातावरण में ज़्यादा नमी नहीं होने के कारण इसमें क्या होते हैं कि जब हम लोग कंघी जब करते हैं अपने बालों में तो एक आवेश उत्पन्न हो जाता है और जब हमारे एक ही प्रकार के आवेश होते हैं तो वे क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। एक ही प्रकार के आवेश क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, जिस कारण से हमारे बाल क्या होते हैं, बिखर जाते हैं। तो उस हम लोग आखिर वहाँ पर आवेश जो उत्पन्न हुआ उसको हम लोग कौन सा बल कहेंगे, उसको हम लोग आखिर किस बल के कारण ये बिखर रहे हैं, ठीक है। आवेश तो उत्पन्न हुआ, किस बल के कारण बिखर रहे हैं, तो ये हमारा बल जो होगा स्थिर वैद्युतीय बल कहलाता है, यानी कि आवेश के कारण यहाँ पर बल उत्पन्न हो रहा है, इसलिए इसे हम लोग क्या कहेंगे, स्थिर वैद्युतीय बल कहेंगे। तो यानी कि प्रश्न संख्या एक का इधर हमारा बी वाला ऑप्शन जो है सही है। समझ में आ गया आपको। चलिए अब हम लोग प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। देखिए दो नंबर यहाँ पर प्रश्न है, निम्नांकित बलों, बलों में कौन सा संपर्कित बल है। देखिए संपर्कित बल मतलब क्या होता है और असंपर्कित बल मतलब क्या होता है। संपर्कित बल मतलब होता है जो बल संपर्क द्वारा लगते हैं। जैसे कि हम लोग घर्षण बल को देखेंगे तो घर्षण बल क्या हो रहे हैं कि आ, कोई दो वस्तुओं के मध्य हमारे यहाँ पर संपर्कित, संपर्क के माध्यम से बल लग रहा है, है ना। तो इसीलिए इसे हम लोग क्या कहेंगे, संपर्कीय बल कहेंगे। इसे गुरुत्व बल क्या होते हैं, गुरुत्व बल जो होता है वे हमारे क्या होता है, संपर्कित बल नहीं है। पृथ्वी का किसी भी वस्तु को आकर्षित करने का एक बल है, है ना, अपनी ओर खींचने का एक बल है, तो ये गुरुत्व बल, तो ये हमारा असंपर्कित बल में आएगा। गुरुत्व बल किस में आएगा, असंपर्कित। चुंबकीय बल भी किस में आएगा, असंपर्कित बल में। स्थिर विद्युत बल भी किस में आएगा, असंपर्कित बल में।
लेकिन घर्षण बल के बारे में आप लोग जानते हैं ये संपर्कित बल है, मतलब संपर्क, मतलब संपर्कित, मतलब संपर्क होने से, कोई दो वस्तुओं के बीच संपर्क होने से ये बल उत्पन्न होती है। जैसे कि मांसपेशी बल हो गया। अब मांसपेशी बल क्या होता है, जैसे कि आप किसी भी चीज़ हो, जैसे कि आप एक ईंट उठा रहे हैं अपने हाथों से, ठीक है, तो आखिर आप ईंट जो उठा पा रहे हैं उसका मुख्य कारण क्या है, मांसपेशी, आपका आपका शरीर का मांसपेशी, जिस कारण से आप जो है उस ईंट को उठा पाते हैं। तो ये हमारे क्या हो गया, एक संपर्कित बल हो गया, ठीक है। घर्षण बल भी क्या है, संपर्कित बल है, और हमारा मांसपेशीय बल भी क्या है, संपर्कित बल है। समझ में आ रहा है आपको, ठीक है। जैसे कि मांसपेशी बल, जैसे कि हमारे घोड़े जो है तांगा खींचती है, तो ये भी हमारे क्या हो गया, मांसपेशी बल हो गया। बेल टमटम खींचती है, तो ये भी मांसपेशी बल, मांसपेशी बल के कारण वे खींच पा रहे हैं। हम लोग किसी भी वस्तु को अपने हाथों में उठा लेते हैं, आखिर किस बल के कारण, तो मांसपेशी बल के कारण। और घर्षण बल तो आप लोग जानते हैं, ठीक है, घर्षण घर्षण बल के कारण ही हम लोग चल सकते हैं, है ना, कॉपी में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से यह बल जो है वह हमारे क्या संपर्कित बल है, ठीक है, डी वाला सही है। अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न हमारा तीन नंबर, समझ में आ रहा है ना आपको। चलिए तीन नंबर यहाँ पर प्रश्न देखिए, कुएं से पानी खींचना कैसा बल है। देखिए कुएं से एक एक हम लोग यहाँ पर मतलब कि बल के प्रकार, एक हमारे क्या है अभिकर्षण, एक होता है अपकर्षण, ठीक है। देखिए अभिकर्षण और अपकर्षण को आपको समझना है। यहाँ पर यहाँ पर क्या बोला गया है कि कुएं से पानी खींचना। देखिए कुएं से जो हम लोग पानी खींचते हैं तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, अभिकर्षण बल कहेंगे। क्या कहेंगे, अभिकर्षण। जैसे कि कुएं कुएं में जो पानी हम लोग खींचते हैं तो हम लोग पुल्ली के माध्यम से भी खींच सकते हैं, रस्सी लगा रहता है पुल्ली में, या फिर हम लोग डायरेक्ट हाथों से खींच लेते हैं, ठीक है। तो इस बल को हम लोग क्या कहेंगे, अभिकर्षण बल कहेंगे। क्या कहेंगे, अभिकर्षण बल कहेंगे। और जब आप धक्का देंगे तो उसे आप लोग क्या कीजिएगा, क्या कहिएगा, अपकर्षण बल कहिएगा, याद रहेगा ना। चलिए तो यहाँ पर हमारे क्या हो जाएगा, अभिकर्षण बल। जब भी हम लोग खींचते हैं तो उसे हम लोग अभिकर्षण बल वहाँ पर लगता है। समझ में आ गया आपको। चलिए अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे, आखिर ये हम लोग खींच रहे हैं तो मांसपेशी कारण है, तो मांसपेशी बल तो है, ठीक है, लेकिन यहाँ अपकर्षण और अभिकर्षण के बारे में बताया गया है। तो कुएं से पानी खींचना कैसा बल है, तो अभिकर्षण बल है। समझ में आ गया आपको। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, अगला प्रश्न चार नंबर, और चार नंबर यहाँ पर देखिए बल का, देखिए बल का लिखा गया है और यहाँ पर हमारा जो है ऑप्शन है, केवल परिणाम होता है, केवल दिशा होता है, परिणाम तथा दिशा दोनों होता है। देखिए बल जो है ना, बल हमारा क्या है, सबसे पहले आप लोग समझिए बल आखिर क्या है। देखिए बल का एक हमारा सूत्र होता है, ठीक है, आपको मैं यहाँ पर बताता हूँ। देखिए बल का F बराबर न्यूटन के दूसरे नियम के अनुसार, ये आप लोग क्लास नाइन में पढ़िएगा, F बराबर क्या होता है, एम ए होता है, F बराबर एम ए होता है, ठीक है, F बराबर एम ए होता है। और ये हमारे क्या सदिश राशि है, क्या ये वाला एक सदिश राशि है, बल क्या है हमारा सदिश राशि है, ठीक है। अब आप लोग राशि के बारे में आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पर राशि के बारे में बताता हूँ सदिश राशि क्या है, ठीक है, अदिश राशि क्या है, इसके बारे में आप लोग यहाँ पर समझिए ध्यान से। देखिए देखिए ध्यान से देखिएगा, हमारे पास क्या है, हमारा एक रास्ता है, ठीक है, यहाँ पर समझिए हमारे पास क्या है, एक यहाँ पर ए बिंदु है, ठीक है, और एक हमारे यहाँ पर बी बिंदु है। ऐसे आप लोग कल्पना कीजिए, कोई व्यक्ति जो है ना, कोई व्यक्ति ये यहाँ से वे यहाँ जाएगा, ठीक है, इस बिंदु से इस बिंदु पर जाएगा, ये हमारा बिंदु ए है और ये हमारा बिंदु बी है। कोई व्यक्ति क्या करेगा, इधर से दुकान होते हुए, सिनेमा हॉल होते हुए यहाँ पर पहुँचेगा, ठीक है, और कोई व्यक्ति क्या करेगा, सीधा यहाँ से यहाँ तक जाएगा। आप लोग ध्यान से समझिएगा इसे, ठीक है।
आखिर दोनों का हमें परिणाम पता है। परिणाम मतलब क्या, कितना किलोमीटर जाना है। जैसे कि आप यदि सीधा जाइएगा, सीधा जाइएगा तो यहाँ पर आपको ना शॉर्ट डिस्टेंस कवर करना होगा। मतलब यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये वाला हमारे कितना पंद्रह किलोमीटर, तो आपको पंद्रह किलोमीटर जाना है, ठीक है। और मान लीजिए यदि आप सिनेमा हॉल दुकान होते हुए घूमते फिरते आप लोग जाइएगा लॉन्ग रास्ता से, ठीक है, तो ये हमारे क्या, ये, ये जो है हमारे इसका परिणाम थोड़ा ज़्यादा होगी, लेकिन यहाँ पर आपको परिणाम जो है पता होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए इसका परिणाम जो है अभी हमारा तीस किलोमीटर है, कितना है, तीस किलोमीटर। समझ में आ रहा है आपको, समझ में आ रहा है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर यदि हम लोग इस रेखा से जाएँ, तो सीधा जाएँ, ठीक है, सीधा जाएँ, तो यहाँ पर आपका ना दिशा मालूम है कि हमें एक ही दिशा पे जाना है, इसीलिए इसको कहते हैं विस्थापन कहते हैं। क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं, ठीक है। आप लोग क्लास नाइन में पढ़िएगा। तो हमारे विस्थापन में क्या है, इसमें जो है हमारा, यदि हम लोग बताएं ए बिंदु से बी बिंदु तक जाना है तो आपको, आपको हमने बताया कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो है हमारे क्या कहलाता है, विस्थापन कहलाता है। मतलब न्यूनतम दूरी क्या कहलाता है, विस्थापन कहलाता है। और इसमें आपका जो परिणाम भी मालूम है, देखिए परिणाम मालूम है पंद्रह किलोमीटर जाना है, और दिशा भी मालूम है कि हमें इस दिशा में जाना है। समझ आ रहा है आपको। तो जिसमें हमारा दिशा और परिणाम दोनों मालूम हो ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको सदिश राशि कहते हैं। क्या कहते हैं, सदिश राशि कहते हैं। तो बल भी क्या है, एक सदिश राशि है। जैसे कि एफ बराबर क्या होता है, एम ए होता है, एफ बराबर एम ए होता है, ठीक है। और ए मतलब क्या होता है, ए मतलब होता है त्वरण, किसी वस्तु का त्वरण। और त्वरण किसे कहते हैं, वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। आखिर ये सब आपको क्लास नाइन में अच्छी तरीके से पढ़ना है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमारी ये सदिश राशि है, जिस कारण से ये हमारी क्या होगी, सदिश राशि। एम फोर क्या होता है, द्रव्यमान होता है, ठीक है, द्रव्यमान। तो यहाँ पर ये सदिश राशि, तो ये भी क्या होगा, सदिश राशि, मतलब बल भी हमारी क्या सदिश राशि है, ठीक है। और यहाँ पर ये देखिए, अच्छा इसके बारे में मैंने जिक्र नहीं किया, जो घूमते फिरते दुकान से होते सिनेमा हॉल होते हुए यहाँ पर पहुंचा था, ठीक है। तो यानी कि ये जो है उसका परिणाम पता है, लेकिन उसको दिशा नहीं पता है कि किस दिशा में इसको जाना है, ठीक है। पहले ये इस दिशा में जाता है, फिर अपना दिशा चेंज करता है, फिर चेंज करता है दिशा, फिर चेंज करता है दिशा, है ना। इस प्रकार से ये पहुंचता है। तो इसमें दिशा जो फिक्स नहीं है, मतलब दिशा मालूम नहीं है लेकिन परिणाम मालूम है। तो जिसमें हमारा परिणाम मालूम हो लेकिन दिशा मालूम नहीं हो, उसे हम लोग कहते हैं अदिश राशि। क्या कहते हैं, अदिश राशि। जैसे कि हमारी दूरी क्या है, एक अदिश राशि है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर सदिश अदिश समझाना था, आप लोग समझ गए। जिसमें परिणाम और दिशा दोनों मालूम हो सदिश राशि कहेंगे, और जिसमें परिणाम मालूम हो लेकिन दिशा मालूम नहीं हो उसे हम लोग अदिश राशि कहेंगे। समझ में आ गया आपको। तो बल भी हमारे किस प्रकार का राशि है, एक सदिश राशि है। बल जब हमारा सदिश राशि है तो इसमें परिणाम और दिशा दोनों होगा। क्या होगा, परिणाम और दिशा दोनों होगा, यानी कि यहाँ पर जो सी वाला ऑप्शन सही होगा। कौन सा होगा, सी वाला ऑप्शन जो है सही होगा, ठीक है। चलिए, सी वाला ऑप्शन जो है हमारा बिल्कुल यहाँ पर सही है, ठीक है। आप लोग सी वाला को टिक लगाइए। अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न हमारा पाँच नंबर। देखिए भार का मात्रक है। देखिए भार का मात्रक क्या होता है, देखिए भार का मात्रक, ठीक है, भार का मात्रक यहाँ न्यूटन भी होता है, क्या होता है, न्यूटन भी होता है, और किलोग्राम भी होता है, किलोग्राम भार ये वाला भी होता है हमारा, ठीक है। तो भार का मात्रक क्या हो गया, भार का मात्रक जो है अभी हमारा ए और बी, ए और बी दोनों हो गया। समझ में आया कि नहीं आपको? सी वाला यहाँ पर बिल्कुल सही है, सी वाला जो है हमारा बिल्कुल सही है। समझ में आ गया ना, सी वाला हमारा क्या है, सही है, ठीक है। चलिए अगला हम लोग छः नंबर प्रश्न को देखेंगे। छः नंबर प्रश्न यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, दाब का मात्रक, देखिए दाब, दाब, दाब का मात्रक क्या होता है, दाब का मात्रक क्या, देखिए दाब का मात्रक जो है ना पास्कल होता है। क्या होता है, पास्कल। और न्यूटन प्रति वर्ग किलो वर्ग मीटर, यानी कि एक न्यूटन बल जो है ना, एक मीटर मतलब एक मीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में एक न्यूटन का बल जब आरोपित करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, दाब कहते हैं, ठीक है। तो न्यूटन प्रति वर्ग मीटर जो होता है वही हमारा क्या कहलाता है, वही हमारा कहलाता है दाब का मात्रक कहलाता है। यानी कि दाब का मात्रक दोनों है, आप लोग किताब में पढ़े हैं, पास्कल भी होगा, न्यूटन प्रति वर्ग मीटर ये वाला भी हमारा क्या हो, होगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए समझ में आ गया आपको। तो यहाँ पर जो है सी वाला ऑप्शन जो है हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। सी वाला ऑप्शन आप लोग टिक लगाइएगा, सी वाला सही है। चलिए अगला हम लोग सात नंबर को देखेंगे। देखिए सात नंबर हमारा क्या है, बल क्या कर सकता है। देखिए बल क्या कर सकता है, देखिए बल जो है ना, देखिए बल जो है ना बहुत कुछ कर सकते हैं। यहाँ पर क्या क्या कर सकते हैं, गति को बढ़ा सकते हैं, गति को घटा सकते हैं और वस्तु के आकार में परिवर्तन कर सकता है। जैसे कि यहाँ पर क्या, गति को बढ़ा सकता है। जैसे कि देखिए हमारे पास हमारे एक साइकिल चल रहा है, ठीक है, साइकिल चला रहा है, पीछे से कोई उसे और धकेल रहा है और साइकिल को क्या कर रहा है, धकेल रहा है, तो यहाँ पर उसके गति को क्या किया, बढ़ा रहा है, गति को और बढ़ा रहा है, है ना। यदि यहाँ पर देखिए कोई हमारा साइकिल चला रहा है, उसे पीछे से कोई खींच रहा है, ठीक है, धीरे धीरे करके खींचते खींचते वो भी दौड़ते दौड़ते जा रहा है धीरे धीरे करके, और एक समय वो क्या हो जाएगा, रुक जाएगा साइकिल, है ना। तो उस गति को क्या कर रही है, घटा रहा है, ठीक है, गति को क्या कर रहा है, घटा रहा है। जैसे कि यहाँ पर देखिए हम लोग हम लोग एक फुटबॉल को किक किया, ठीक है, एक फुटबॉल को हमने क्या किया, किक किया, ठीक है। किक करने के बाद आखिर वे रुक क्यों जाता है फुटबॉल, आखिर उसे अनंत काल तक चला जाना चाहिए था, अंतरिक्ष पार कर देना चाहिए था, आखिर ऐसा नहीं करता है, क्योंकि हमारा वातावरण से ये घर्षण बल के कारण, ठीक है ना, जिस कारण से उसके वेग को क्या करता है, ये धीरे धीरे करके घटा देता है। तो यानी बल के कारण, बल के कारण यहाँ पर जो है हमारा किसी के गति को बढ़ाया जा सकता है और किसी की गति को घटाया भी जा सकता है, ठीक है, समझ आ गया आपको। सी में देखिए क्या लिखा है, वस्तु के आकार को बदलता है। देखिए हमारे पास क्या है, गुब्बारा है, उसमें आप लोग फूंक मारिए, फूंक मारिए, ठीक है। अब फूंक मारिएगा तो उसके आकार क्या होगा, बदलेगा। पहले गुब्बारा छुटका सा था, फूंक मारे और बड़ा हुआ, और फूंक मारे और बड़ा हो गया, ठीक है। तो उसके आकार क्या हो रहा है हमारा, उसके आकार जो है लगातार बदल रहा है, यानी कि बल के कारण यहाँ पर क्या हो रही है, आकार हमारा उसका बदल रहा है, ठीक है, समझ में आएगा। जैसे कि आप लोग ये चीज़ समझ में आए तो यहाँ पर आप लोग ये चीज़ समझिए, आखिर यहाँ पर बल कैसे रहता था, उसका दीवार में मतलब कि जो हमने फूंक मारे थे उस कारण से उसके जो हमारे पृष्ठ पर बल लग रहा था। आखिर आप लोग ये चीज़ समझिए, हमारे पास रबड़ है, ठीक है, रबड़ को हम लोग मांस मांसपेशी बल के कारण उसे खींच रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या लग रहा है हमारा, यहाँ पर क्या लग रहा है, एक बल लग रहा है, तो बल के कारण उसके आकार भी क्या हो रही है, परिवर्तित हो रही है। अब रबड़ छोटका था तो खींच के लंबा कर दिए, समझ में आया कि नहीं आपको। तो यहाँ पर जो है हमारा क्या होगा, डी वाला होगा इनमें से सभी, समझ में आया कि नहीं। चलिए डी वाला यहाँ पर टिक लगाइए आप लोग, डी वाला टिक लगाइए, आप लोग इसे लिख भी लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर जो डी वाला ऑप्शन सही है इनमें सभी। अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे आठ नंबर। देखिए आठ नंबर हमारा है बल का मात्रक है। देखिए बल का मात्रक क्या होता है, देखिए बल का मात्रक जो है ना वही न्यूटन होता है। क्या होता है, न्यूटन होता है। बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन। क्यों, न्यूटन साहब ने बल की मतलब खोज किए थे, ठीक है, इस प्रकार से, तो इसीलिए इसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूटन के नाम से इसका मात्रक पड़ गया, तो बल का मात्रक क्या हो गया, न्यूटन हो गया, ठीक है। इसको हम लोग एन से डिनोट करते हैं, ठीक है, कि कैपिटल एन से, कैपिटल एन से, ठीक है। चलिए रुकिए, यहाँ पर एक बार ठीक से लिख देते हैं, कैपिटल एन से इसे हम लोग क्या करते हैं, डिनोट करते हैं, एन फॉर न्यूटन।
चलिए अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे। देखिए अगला प्रश्न हमारा है, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगाए गए बल को क्या कहते हैं? प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगाए गए बल को हम लोग क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगाए गए बल को क्या कहते हैं? दाब करते हैं, यानी कि यहाँ पर जो है बी वाला ऑप्शन सही होगा। ऐसा ही प्रश्न आपको मैंने यहाँ पर बताए थे, एक कोई कोई प्रश्न था यहाँ पर, ठीक है। तो प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लग, लगने वाले दाब को क्या कहते हैं? बल कहते हैं। प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले दाब को बल कहते हैं। ऐसे ये वाला परिभाषा भी इसका है, जैसे कि यहाँ पर एक प्रश्न हुआ था, एक प्रश्न यहाँ पर हुआ था, है ना, कहाँ गए देखिए यहाँ पर, हाँ यहाँ, हाँ यहाँ पर देखिए दाब का मात्रक है, तो दाब का मात्रक क्या था? पास्कल था, है ना। और हमारा न्यूटन प्रति वर्ग मीटर भी था, है ना। एक न्यूटन, एक मीटर, एक, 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 एक वर्ग मीटर में जितना हमारा जो बल लगता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? दाब कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला भी डिफिनेशन था और वही वाला चीज़ हमारा यहाँ पर भी है। क्या गया बल का, अच्छा यहाँ, हाँ देखिए प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने, लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो हम लोग क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? दाब कहते हैं, यानी कि हमारा बी वाला ऑप्शन यहाँ सही था। अब दस नंबर को देख लीजिए। देखिए दस नंबर देखिए हमारा बोला गया कि बैलों द्वारा गाड़ी को खींचना किस बल का उदाहरण है। देखिए आपको मैंने बताया कि बैल जो बैल जो होता है ना, गाड़ी जो खींचते हैं, ठीक है, टमटम जो खींचते हैं ना, तो आखिर ये किस बल के कारण खींच पाते हैं? मांसपेशी बल के कारण। किस बल के कारण? मांसपेशी। तो मांसपेशी ने लिखा पेशीय लिखा है, तो यही वाला आप लोग टिक लगाइए, पेशीय बल के कारण वे क्या करते हैं, बैल जो अपने गाड़ी को खींचते हैं। समझ में आया कि नहीं आपको? चलिए समझ में आ गया। चलिए ग्यारह नंबर देखिए, ग्यारह नंबर हमारे क्या है? ग्यारह नंबर हमारा है पृथ्वी के चारों ओर उपस्थित वायु के आवरण को क्या कहते हैं? देखिए पृथ्वी के चारों ओर जो उपस्थित वायु है ना, उसके आवरण को वायुमंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। समझ में आया कि नहीं आपको? चलिए अब हमारा बारह नंबर, बारह नंबर देखिए उस राशि का नाम बताए जिसका मात्रक न्यूटन है। यहाँ पर किस राशि का मात्रक जो न्यूटन होगा, किसका मात्रक न्यूटन होगा? बल का मात्रक क्या होगा? न्यूटन होगा, यानी कि बी वाला ऑप्शन जो यहाँ पर सही है। समझ आया कि नहीं आपको? समझ आ गया। चलिए यहाँ उस राशि का नाम बताए जिसका मात्रक न्यूटन है, तो क्या होगा? बल होगा। चलिए अब हम लोग तेरह नंबर देखिए। तेरह नंबर हमारे क्या, दरवाजे को धक्का देने पर कैसा बल लगता है? देखिए आपको मैंने बताया जो हम लोग खींचते हैं ना, जो हम लोग खींचते हैं उसे हम लोग कहते हैं अभिकर्षण बल। क्या कहते हैं? अभिकर्षण। जैसे कि कुआं से हमने पानी खींच रहे थे रस्सी से, है ना, तो उसे कहते हैं अभिकर्षण बल। और जब जो धक्का देंगे ना, धक्का देंगे तो उसे हम लोग कहेंगे अपकर्षण। क्या कहेंगे? अपकर्षण। तो यहाँ पर हमारा बोला गया दरवाजे को धक्का देने पर कैसा बल लगता है? दरवाजे को धक्का देने पर कैसा बल लगता है? अपकर्षण बल लगता है। यानी कि कौन सा ऑप्शन होगा यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए जो है सही होगा। समझ में आएगा आपको? चलिए चौदह नंबर देखिए, चौदह नंबर हमारे क्या है, कोई भी वस्तु किस बल के कारण पृथ्वी में गिरता है। देखिए कोई वस्तु, आखिर देखिए पृथ्वी, यहाँ पर हमारे पृथ्वी में जितना भी वस्तु का जित, मतलब जो भी वस्तु है, ठीक है, उस वस्तु के द्रव्यमान से पृथ्वी का द्रव्यमान क्या है, ज़्यादा है, जिस कारण से किसी भी वस्तु को हम ऊपर की ओर फेंकते हैं तो ये वस्तु नीचे ही गिरता है, मतलब पृथ्वी में ही गिरता है। समझ में आया कि नहीं आपको? तो जिसका द्रव्यमान ज़्यादा होता है ना, उसका गुरुत्वाकर्षण क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर बोला गया कोई भी वस्तु किस बल के कारण पृथ्वी पर गिरता है, तो गुरुत्व बल के कारण गिरता है, यानी गुरुत्वाकर्षण बल, इसी को हम लोग कहते हैं गुरुत्व, गुरुत्व बल, यानी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण कोई भी वस्तु जो है पृथ्वी पर गिरता है। समझ में आया आपको?
समझ में आ गया? चलिए पंद्रह नंबर देखिए, अब पंद्रह नंबर हमारे क्या है, आवेशित वस्तुओं द्वारा, आवेशित वस्तुओं द्वारा दूसरी वस्तुओं पर कुछ दूरी से बिना सीधे संपर्क के लगने वाले बल को क्या कहते हैं, ब्लैंक कहते हैं, ठीक है। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग ध्यान से समझिए, इसे फिर से समझिए। देखिए आवेशित वस्तुओं द्वारा, आवेश आपको मैंने बताया था आवेश क्या होता है, जैसे कि हमने बालों पर बताया कि आवेश है ना, एक ही प्रकार के आवेश होने के कारण वे क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, मतलब प्रतिकर्षित करते हैं, एक दूसरे को सटने नहीं देते हैं, है ना। तो, तो यहाँ पर इसी प्रकार के यहाँ पर क्वेश्चन है कि आवेशित वस्तु द्वारा दूसरे वस्तु पर कुछ दूरी से बिना सीधे संपर्क के लगाए गए बल को क्या कहते हैं। देखिए हमारे यहाँ पर दो आवेश, एक हमारा पॉजिटिव आवेश, एक नेगेटिव आवेश है, ठीक है। आखिर ये दोनों जब हमारे एक ही प्रकार के आवेश है ना, तो आपस में क्या करेगा, अट्रैक्ट होने की कोशिश करेगा, ये भी इधर आएगा, ये भी इधर आने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आवेशित वस्तु द्वारा दूसरी वस्तुओं पर कुछ दूरी से बिना सीधे संपर्क के लगाए गए बल को हम लोग क्या कहेंगे, वैद्युतीय बल। आवेश द्वारा जो लगता है ना उसे वैद्युतीय बल ही कहते हैं। क्या कहते हैं, वैद्युतीय बल। इसे हम लोग विद्युत बल भी वैद्युतीय बल कहते हैं, यानी कि डी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही है। चलिए अब सोलह नंबर देखिए, सोलह नंबर हमारा है पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, इस आकर्षण बल को क्या कहते हैं। देखिए पृथ्वी जो है ना सभी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, है ना। किसी भी वस्तु को आप ऊपर फेंकिए वो नीचे ही गिरेगा, या फिर ऊपर से आप किसी वस्तु को फेंकिए तो वे भी क्या होगा, नीचे ही गिरेगा, ठीक है। नीचे से किसी वस्तु को ऊपर फेंकेंगे तो आखिर वह पृथ्वी पर ही गिरेगा। तो यहाँ पर बोला गया कि पृथ्वी जो है प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, इस आकर्षण बल को क्या कहते हैं, तो गुरुत्व बल कहते हैं। क्या कहते हैं, गुरुत्व बल, यानी कि सी वाला ऑप्शन जो यहाँ पर सही होगा। अगला हम लोग प्रश्न देखेंगे, अगला हमारा सत्रह नंबर। देखिए सत्रह नंबर यहाँ पर प्रश्न है कि जब किसी वस्तु को ऊंचाई से गिराया जाता है तो उसकी चाल लगातार क्या होती है, बढ़ती है, और चाल में परिवर्तन करने वाला बल का नाम बताइए। आखिर चाल में किस प्रकार से, जैसे देखिए आप लोग दो तल्ला दो तल्ला ऊपर छत में खड़े हैं, ठीक है, और वहाँ से आप लोग किसी वस्तु को गिराइएगा, ठीक है, तो उसकी लगातार वेग क्या होगी, बढ़ेगी। मतलब देखिए जब आपने उसके हाथ से जब आपने छोड़ा, जैसे एक पत्थर है हमारे हाथ से जैसे हमने छोड़ा तो उसकी वेग जो थोड़ा सा स्लो होगा, है ना। जब आप छोड़े तो वहाँ पर उसके मुकाबले स्लो होगा, क्योंकि नीचे में उसका वेग जो लगातार बढ़ते रहेगा, मतलब जैसे वो नीचे, जैसे जैसे वो नीचे गिरेगा उसका वेग जो है, उसका स्पीड जो है ना, उसका चाल जो लगातार क्या होगा, बढ़ेगा, लगातार बढ़ेगा, है ना। तो आखिर जो है वहां पर चाल में उसका परिवर्तन कर रहा है, तो किस बल के कारण चाल में परिवर्तन हो रहा है, इसका गुरुत्व बल के कारण हो रहा है, क्योंकि पृथ्वी में क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल है, है ना। इसी कारण से यहाँ पर उसकी चाल लगातार क्या हो रही है, बदल रही है, परिवर्तित हो रहा है। तो यानी क्या होगा यहाँ पर, गुरुत्व बल के कारण परिवर्तित हो रही है। समझ में आएगा आपको। चलिए अगला हम लोग अठारह नंबर देखिए। अठारह नंबर यहाँ पर है, जमीन पर बिखरे, जमीन पर बिखरे लोहे के पीनों को इकट्ठा करने के लिए कौन से बल का उपयोग किया जाता है। देखिए जमीन पर बिखरे, ठीक है, लो बिखरे लोहे के पीनों को इकट्ठा करने के लिए कौन सा बल उपयोग, जैसे कि मान लीजिए जमीन, जमीन पर आपने बहुत सारा कील जो है ना इधर उधर छीट, मतलब छोटे छोटे कांटी जो है उसको इधर उधर छीट दिए, ठीक है, चुनने में ना बहुत देर लग जाएगा आपको। तो आप क्या कीजिएगा, एक चुंबक लाइएगा और चुंबक को इसे करके घुमाइएगा, ठीक है, जितना भी यहाँ पर जितना भी कील है धरती में सब आपके चुंबक में फंस जाएगा। इस प्रकार से आप उसे प्राप्त कर लेंगे, इकट्ठा कर लेंगे, ठीक है नहीं, समझ में आएगा आपको।
तो यहाँ पर कौन सा बल होगा, तो कौन सा बल होगा, चुंबकीय बल होगा, यानी कि यहाँ पर जो है हमारा ए वाला ऑप्शन जो सही होगा, ठीक है। जमीन पर बिखरे लोहे के पिनों को इकट्ठा करने के लिए कौन से बल का उपयोग किया जाता है, तो चुंबकीय बल का उपयोग किया जाता है। अगला अब हम लोग उन्नीस नंबर को देखेंगे। देखिए उन्नीस नंबर यहाँ पर प्रश्न है कि दिए गए चित्र में इस ईंट को तीन विभिन्न तरह से टेबल पर रखा गया है, ठीक है, टेबल पर रखा गया है। ईंट द्वारा टेबल पर लगाया गया बल होगा, ईंट द्वारा जो टेबल पर लगाया, देखिए बल जो होता है ना, बल आखिर यहाँ पर हम लोग समझेंगे कि इसमें जो है, सॉरी यहाँ पर लगाया गया दाब बोला गया, क्या बोला गया, दाब, ठीक है, लगाया गया दाब बोला गया। दिए गए चित्र में ईंट जो है तीन प्रकार से रखा गया है, इसमें जो है ईंट पर लगाया गया दाब जो है ना सबसे अधिक होगा, आपको बताना है, ठीक है। देखिए दाब किसका अधिक होता है, जिसका क्षेत्रफल कम होता है। जब हमारे किसी वस्तु का क्षेत्रफल कम हो ना तो वहाँ पर दाब ज़्यादा लगता है। जैसे कि हमारे पास एक यहाँ पर कांटी है, ठीक है, एक कील है, कील कहते हैं ना आप लोग, ठीक है, और उसके ऊपर आपने अपना हाथ रख दिया, यहाँ पर आप लोग हाथ रख दिया तो आपका हाथ क्या होगा, इस कील के अंदर घुस सक-, घुस सकता है। और इसी जगह पर यदि बहुत सारा कील ऐसे करके और उसके ऊपर आप हाथ रखिए तो आपका हाथ जो नहीं घुसेगा। कारण क्या है, मतलब हाथ में जुबेगा नहीं, ठीक है। तो आखिर इसका कारण जो है, इसका कारण है कि यहाँ पर क्षेत्रफल क्या होगा, ज़्यादा हो गया, और क्षेत्रफल ज़्यादा होने से दाब क्या होता है, घट जाता है, है ना। तो यहाँ पर जिसमें क्षेत्रफल हमारा कम होगा उसमें दाब ज़्यादा होगा, और जिसमें क्षेत्रफल ज़्यादा होगा उसमें दाब कम होगा। समझ आया कि नहीं आपको? तो ये बताइए, तो यहाँ पर सबसे, सबसे ज़्यादा दाब किसमें होगा? दिए गए चित्र में ईंट में तीन प्रकार रखा गया और ईंट द्वारा टेबल पर लगाया गया दाब होगा, ठीक है। देखिए सबसे ज़्यादा दाब जो है ना इसमें लगेगा, ठीक है। ईंट तो तीनों का वजन तो एक ही जैसा है, समझ में आया आपको, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो इतनी छुटकी जगह में वे क्या कर रहे हैं, दाब लगा रहे हैं, तो इसमें दाब क्या होगा, अधिक लगेगा। इसमें दाब जो है कम लगेगा, इसमें दाब कम लगेगा क्योंकि इसका क्या है, एरिया क्षेत्रफल ज़्यादा है। इसमें देखिए, इसमें दाब जो है ना, इसमें दाब जो है, देखिए इसमें जो है ना, इसके मुकाबले में दाब क्या होगा, ज़्यादा लगेगा, क्योंकि ये वाला क्या है, पूरा एकदम सुता हुआ है, मतलब जमीन धरती पर ऐसे करके है, ठीक है। ये वाला खड़ा रखा गया है, पार्श्व में रखा गया है। तो यानी कि सबसे ज़्यादा दाब जो है ना ए का होगा, उससे कम किसका होगा, उससे कम बी का होगा, और हमारा सबसे कम दाब जो है ना सी का होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोला, एक स्थिति में सबसे अधिक जो दाब होगी, यानी कि यहाँ पर जो है हमारे क्या है, ए वाला ऑप्शन जो है सही है, एक स्थिति में सबसे अधिक दाब होगा। अच्छा बी वाला क्या लिखा था इसको भी पढ़ लीजिए। बी की स्थिति में सबसे अधिक दाब नहीं, बी वाला तो सबसे अधिक दाब होगा ही नहीं, आपको मैंने अभी समझाया है कि नहीं, अभी समझाया आपको मैंने। तो यहाँ पर क्या हो गया, हमारा ए वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसे यहाँ पर सी क्या बोला था, सी की स्थिति में सबसे नहीं, ये दोनों नहीं होगा, ठीक है। और तीनों स्थिति, तीनों स्थिति में बराबर, तीनों स्थिति में कभी भी बराबर नहीं होगा, है कि नहीं। तो यानी कि यहाँ पर क्या होगी, एक ही स्थिति में सबसे अधिक होगा, यानी कि यहाँ पर जो दाब ए वाला में सबसे अधिक होगा, समझ में आया कि नहीं। और यदि यहाँ पर बोलता है सबसे कम या अधिक की जगह सिर्फ कम कम लिखा रहता तो आप लोग बोल दिए, आप लोग बोलते कि यहाँ पर सी में क्या होगा, सी की स्थिति में सबसे कम दाब होगा, समझ में आया कि नहीं आपको। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न हमारा बीस नंबर है, और बीस नंबर यहाँ पर बोला गया कि शुष्क मौसम में बालों में कंघी करने पर वह बिखर जाता है, इसके लिए कौन सा बल उत्तरदायी है। देखिए ये वाला प्रश्न हो चुका था, उसी के रिलेटेड यहाँ पर प्रश्न है। तो वे जो हमारा क्या होगा, स्थिर वैद्युतीय बल होगा, यानी कि हमारा सी वाला ऑप्शन जो यहाँ पर सही है, ठीक है। अब इक्कीस नंबर प्रश्न को देखिए, इक्कीस नंबर यहाँ पर प्रश्न है कि एक आवेशित, एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरे आवेशित, किसी दूसरे आवेशित अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल को क्या कहते हैं, बल कहलाता है।
देखिए कोई हमारा आवेशित वस्तु है और किसी अनावेशित वस्तु पर जब बल लगाता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्थिर वैद्युतीय बल कहते हैं। यानी कि यहाँ पर जो डी वाला होगा स्थिर वैद्युतीय बल, समझ में आया आपको, ठीक है। देखिए हमारा कोई आवेशित वस्तु है, कोई हमारा क्या है, आवेशित वस्तु है, जैसे कि हमारा कोई भी आवेशित वस्तु है, ठीक है, जैसे कि आप लोग कलम को जो है ना बालों पर रगड़ते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमारे क्या हो रहा है, यही वाला यहाँ पर खिंचा होता है, आवेश के कारण ही यहाँ पर बल लगता है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, स्थिर वैद्युतीय बल कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, आवेश के कारण होता है, इसलिए हमारे क्या होगा इक्कीस नंबर का डी वाला ऑप्शन जो है सही है। ऐसे आपको मैंने ये वाला चीज़ समझाया पहले भी, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए कुछ हमारे रिक्त स्थान वाला प्रश्न है, इसको भी हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद हमारा ये वाला वीडियो समाप्त हो जाएगा। देखिए एक आवेशित वस्तु अनावेशित वस्तु को ब्लैंक करती है। देखिए कोई हमारा आवेशित वस्तु है और कोई अनावेशित वस्तु है, जैसे कि देखिए आप लोग जो है, आप लोग क्या किया, अपने कलम को जब बालों पर रगड़ेंगे तो कलम में क्या हुआ, आवेश आ गया, कागज में कोई आवेश नहीं था, कागज को छोटे छोटे फोल्ड में, छोटे छोटे टुकड़े में, तो आखिर जब हमारा आवेशित वस्तु एक अनावेशित वस्तु क्या करेगी, आकर्षित करेगी, क्या करेगी, आकर्षित। तो यहाँ आपको लिखना है आकर्षित लिखना है, ठीक है। चलिए आपको मैं यहाँ पर जूम करके यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ पर आंसर भी होगा, ठीक है। देखिए जैसे कि यहाँ पर हमारा ये वाला समझ आ रहा है, दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ए का हम, ए का क्या लिखना है आपको, ए का लिखना है आकर्षित, क्या लिखना है, आकर्षित लिखना है, ए का लिखना है आकर्षित लिखना है, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं ए का हमारा आकर्षित है, ठीक है। बी वाला हमारा प्रश्न है कि एक, एक चुंबक का उत्तरी ध्रुव और दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को ब्लैंक करते हैं। देखिए हमारा कोई चुंबक का उत्तरी ध्रुव है, जैसे कि मान लीजिए यह वाला एक चुंबक है, दो गो चुंबक है यहाँ पर, ठीक है। ये वाला इधर हमारा नॉर्थ है और इधर भी हमारे क्या नॉर्थ है, नॉर्थ नॉर्थ मतलब क्या होता है उत्तरी ध्रुव, और साउथ साउथ मतलब क्या होता है दक्षिणी ध्रुव। तो यहाँ पर देखिए उत्तरी ध्रुव उत्तरी ध्रुव क्या करेगा, रिपेल करेगा, कभी सटेगा नहीं, ठीक है, कभी भी क्या होगा सटेगा नहीं, मतलब ये इधर इसको ठेलने की कोशिश करेगा, ये इधर इसको ठेलने करेगा, तो यानी इसको हम लोग क्या कहेंगे प्रतिकर्षित। और जब हमारा जब यहाँ पर विपरीत आवेश, विपरीत हमारा ध्रुव रहता है, विपरीत ध्रुव रहता है, तो ये क्या करता है आकर्षित करता है। इसी प्रकार से आवेश में भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी में आपको लिखना है प्रतिकर्षित लिखना है, क्या लिखना है प्रतिकर्षित, ठीक है। सी वाला प्रश्न को देख लीजिए, तो सी वाला यहाँ पर प्रश्न हमारा है कि वस्तु पर कार्यरत बल उसके अवस्था तथा ब्लैंक में परिवर्तन परिवर्तन कर सकता है। देखिए वस्तु पर जो कार्यरत बल जो होता है ना उसकी अवस्था तथा किसमें, अवस्था तथा आकार में परिवर्तन कर सकता है। तो यहाँ पर सी में आपको क्या लिखना है, आकार लिखना है, ठीक है। अवस्था तो लिखा है, आपको आकार लिख देना है। अब डी देखिए यहाँ पर क्या बोला है, बल का मात्रक, बल का मानक मात्रक है, बल का मानक मात्रक क्या है न्यूटन, तो यहाँ पर आपको लिखना है न्यूटन, ठीक है। ई वाला देखिए एकांक, एकांक ब्लैंक पर कार्यरत ब्लैंक दबाव कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एकांक क्षेत्रफल पर, यहाँ पर क्या लिखना है क्षेत्रफल लिखना है, क्या लिखना है क्षेत्रफल, एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत बल, यहाँ लिखना है आपको बल, क्या लिखना है बल, तो एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत बल दबाव कहलाता है, यानी कि दाब कहलाता है, वही वाला है, ठीक है। एफ का देख लीजिए, एफ हमारे क्या द्रव में दबाव गहराई, गहराई के बढ़ने से, देखिए जैसे कि आप लोग, आप लोग नदी के, जैसे कि आप लोग नदी के ऊपर ऊपर में तैर रहे हैं, ठीक है, और थोड़ा सा आप लोग नीचे गए तो वहाँ पर जो आपको दाब कम लगेगा, जैसे कि आप लोग उसके गहराई पर जाएंगे तो आपको क्या है दाब ज़्यादा लगेगा, क्योंकि इतना पानी का प्रेशर जो आप ही के ऊपर पड़ने वाला है, है ना। तो यानी कि यहाँ पर क्या होगी, दाब जो क्या होती है बढ़ जाती है, क्या होती है बढ़ जाती है, यानी कि हमारे यहाँ पर एफ में आपको लिखना है बढ़ता है, क्या लिखना है, बढ़ता है। द्रव में दबाव गहराई से, गहराई के बढ़ने से क्या होता है, बढ़ता है, यहाँ पर लिखना बढ़ता है, ठीक है। चलिए, जैसे आप लोग किताब में भी पढ़े थे बोतल में छेद क्या हुआ, वो सब आप लोग पढ़ चुके हैं। जी हमारे क्या, जी हमारे है धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर बल लगाता है, जिसके कारण इसकी ब्लैंक में परिवर्तन होता है। देखिए यहाँ पर इसके किसमें परिवर्तन होता है, इसमें किसमें आकृति में परिवर्तन होता है, किसमें होता है, आकृति में परिवर्तन होता है, ठीक है। धनुर्धर जो, जो हमारा धनुष जो खींचता है, इसे उसका तीर जो है ना उसको खींचा जाता है, तो आखिर इसमें किसमें परिवर्तन होता है, आकृति में परिवर्तन होता है, है कि नहीं। तो हमारे क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसका आकृति हो जाएगा। जी एच वाला को देखिए, एच हमारे क्या धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर द्वारा लगाया गया बल क्या कहलाता है। अगर धनुर्धर जो है धनुष को खींचता है तो यहाँ पर जो उसका पर बल जो लगाया जाता है वह हमारे क्या होता है, मांसपेशी बल होता है। तो यहाँ पर आपको लिखना है मांसपेशी, ठीक है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मांसपेशी। अब हमारा आई क्या है, तीर के गति की दिशा में परिवर्तन के लिए ब्लैंक बल उत्तरदायी है। तीर की गति की दिशा, अब तीर की गति की दिशा आपको बदलना है, ठीक है, उधर से उधर, उधर से उधर, तो गति आपको दिशा बदलना है, तो आपको क्या करना है, कौन सा बल लगाना है, वहाँ पर मांसपेशी बल लगाना है। तो आई में आपको क्या लिखना है, मांसपेशी बल, ठीक है। इस प्रकार से आपको यहाँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से आपको मैंने यहाँ पर एक ही चीज़ में सभी कुछ आपको मैंने दिखा दिया, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग आंसर भी लिख सकते हैं और ये आप लोग प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो है अभी के इस वीडियो पर हम लोग बहुत कुछ यहाँ पर प्रश्न सीख गए, ठीक है, और बहुत कुछ बहुत आप लोग एडिशनल चीज़ भी सीखे, बहुत सारा अच्छे अच्छे चीज़ भी आप लोग सीख गए, ठीक है। तो इस वीडियो पर हम लोग इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।